तो इसमें जो next question हमारा, question number 72 तक तो हमारे complete होगे थे, question number 73, तो question number 73 क्या गिवन है इसके अंदर, 73 question है, let you and we be elements of an inner product space such that norm of you given है, norm of you क्या गिवन है मारे पास, 3, norm of v जो गिवन है मारे पास वो कितना है, 5, norm of u plus v जो गिवन है मारे पास वो कितना है, 8, और norm of u minus v है जो हमें यह find out करना है, तो यहाँ पर जो मारे पास first option है वो क्या मारे पास first option है, 2, second option में इसका अंसर कितना root 34, third option में क्या गिवन है इसका अंसर 0, और fourth option है इसके अंदर मारे पास, तो यह हमारे पास च्यार option गिवन हमें क्या find out करना norm of u minus v, तो अभी थोड़ी देर पाले हमने एक result करया था, क्या result था वो, norm of u plus v का square plus norm of u minus v का square is equal to 2 time of norm of u का square plus norm of v का square, यह थोड़ी देर पाले हमने result किया, तो इस result के अंदर आपने कुछ नहीं करना value उठा के put करनी, तो सबसे पहले हमारे पास किस की value की उन्हें, norm of u, norm of u हाँपर अगर value रखो कितना हो जाएगा 9, तो value रुख दे, आपके कितना होगा 2 time of, तो अगर norm of u की value कितना 33 का square करो कितना हो जाएगा मार पास 9, norm of v की value कितना 5, तो 5 का square करोगे तो 25, 25 plus 9 कितना होगा 34, 34 into 2 कितना हो जाएगा मार पास 68, अब यहाँ पर value किसकी की उन्हें, एक value होगा मार पास u plus v के norm की, तो इसकी value पूट करोगे तो 8, 8 का square कितना होगा 64, 4 plus 9, norm of u minus v का square is equal to 68, तो यहाँ से इसको right side लेके जाओगा norm of u minus v का square is equal to 68 minus 64, 4 is equal to 4, तो यहाँ से norm of u minus v किसकी is equal to होजाएगा under root 4 यानिके 2, तो क्या answer होजाएगा, फर्स्ट option इसका right होजाएगा, चला देगा, तो question number 74 क्या है, इसके अंदर, question number 74 है जो given इसके अंदर, let u and v be any two elements, elements of n, inner product space, then inner product space के दो vector में गिवन है, यह element बोल दो u and v, तो अब हम इसने च्यार option दिया हमारे पास, क्या option है फर्स्ट इसके अंदर, inner product of u, a, v is equal to conjugate of a into u, v की inner product, second option है इसके अंदर हमारे पास, u, a, v की inner product is equal to a time of u, v की inner product, third option हमारे पास क्या गिवन है, u, a, v की inner product is equal to u, v की inner product, और fourth option हमारे पास इसके अंदर, तो यह च्यार option हमारे पास इसके अंदर गिवन है, तो हमें इसके लिए inner product space की property भी थोड़ा सा मालूम होने चीए, एक inner product space के अंदर property हमारे पास, अगर आप किनी भी दो vector की अगर position बदलोगा, तो इसके आगे क्या जाएगा मारे पास, तो यह conjugate के बराबर होगा, तो इसके अंदर यह चीज़ हमारे पास, first option इसका right हो जाए, क्या इसके अंदर, तो u, a, v की inner product, तो यह चीज़ हमें गिवन है, तो अब अगर इसके अंदर inner product space के अंदर, second property होती है, मारे पास inner product space है, अगर आप दोनों की position बतल दोगे, तो वो उसके conjugate के बराबर होगी, तो यहां से अगर मैं इन दोनों की position चेंज कर दियूँ, तो क्या हो जाएगा, a, v, u की inner product के conjugate की equal to हो जाएगा, और अगर first vector के साथ कोई भी अगर मारे पास scalar हो, तो वो क्या हो सकता, direct बारे निकल जाएगा, तो क्या हो जाएगा, लेकिन उपर पूरे के क्या हो जाएगा, यह conjugate of a, into v, u की inner product, तो conjugate दोनों क्या हो जाएगा, अलग-अलग, तो a का conjugate into v, u का inner product का conjugate, तो इन दोनों क्या हो जाएगा, a का conjugate into u, v की inner product, तो किसका use gram नहीं, इसके अंदर inner product space की property number second का, तो इस जाएगा, तो इसके आप से, यहां पर कोंड शान्स वर इसका ठीक हो जाएगा, option number first इसका right हो जाएगा, तो इसके बाद मारे पास question number है, इसके अंदर 75, जो 75 number question वो मारे पास, इसके अंदर number three का एक question है, इसके अंदर हमने reminder find out करना है, तो क्या है इसके अंदर find the, reminder, in the division, division of 2 raise to the power 22 by 7, तो 7 से हमें इसको क्या करना है, divide, तो इसका reminder हमें find out करना है, तो इसको अंदर हमने क्या करना है, 2 raise to the power 22 को किसे divide करना है, 7 से, तो इसका इसको divide करो, या फिर इसका reminder find out करो, आप congruence का use करके निकालोगे, तो congruence के अंदर अगर इसको solve करोगे, तो क्या होता हमारे पास, कोई भी number वो खुद के congruence होता, 2 किसके congruence होगा हमारे पास, 2 is congruence to 2, और modulo क्या लगा दे होगे, यहाँ पे 7, तो अब हमें यहाँ पर क्या करना है, अमने किसको divide करना, 2 raise to the power 22 को, तो अब यहाँ पर जो number हमारे पास, हमें क्या कोशिश करनी है, जो यह number है 2, इसकी power हमें 22 तक increase करानी है, और इस number को हमें क्या करना, दोनों side power करते विछ रहना है, और इसकी power कहां तक लेगा जानी है 22 तक, लेकिन इसकी power जैसे यह number 7 से बढ़ा हो, तो 7 से क्या करते होगा इसको reduce, तो अब आपने जैसे-जैसे power दीर-दीर हैं आपर बढ़ानी है, और दीर-दीर कहां तक लेगा जानी है 22 तक, लेकिन आप सब से पहले आप जब भी इस number को reduce करोगता, आप कोशिश करो कि आपका number छोटे-छोटा number बचे, तक यह आपको दोनों side power करने में असानी हो, क्योंग इधर वाड़ी power आपको solve करने पड़ेंगे, और इधर वाड़ी power आपको solve करने की जुरूत नहीं, क्योंग कितने तक लेक जानी हम इस power को 22 तक, तो पहले आप क्या करोगे, अपनी साथ आनी के लिए, दोनों side 3 power कर दो, तो क्या कर दोगे, क्यूबिंग on both side, तो क्या करोगे 2 raise to the power 3, तो यहाँ पर क्या हो जगा 2 raise to the power 3, और मोडूलो क्या हो गया, 7, तो अब यहाँ अगर 2 भी power 3 solve करो कितना हो जगा, मारे पास 8, तो 8 क्या होगा, मारे पास 7 से बड़ा, अगर 7 से reduce करोगे, तो 8 को रिमाइंटर कितना बज़ जाएगा, 1, और मोडूलो क्या होगा, मारे पास 7, तो अमें यहाँ आपर number 0, या 1, या 2, या minus 1, minus 2, छोटे सोटा number हमें, आपर बचाने कोशिज करने, ताके दो यहाँ वाली पावर, अमें सोल करने में easy रही, तो अब हमारे पास, यह कितना पावर होगी 3, तो मारे लेकर काहा तक जाना, इसको 22 तक, तो दोनों साइड आप कितना पावर कर देओ, 7, 7 पावर करोगी यह कितना होजाएगा, 2 की पावर 21, और 1 की पावर 7 करोगी कोई फेक्ट होगा है नि, गॉंग्रुवेंट 1 मोडलो 7, तो यह हमारे पास क्या होगया, एक equation आगा, इसको आप equation number second देदे, और इसको equation number क्या देदे आप, क्योंगे मैं कितनी पावर 1 है, 2 की 22, तो इन दोनों congruence के आप क्या करोगे, अगर मोडलो सेम हो, तो आप congruence की multiply कर सकते हो, इन दोनों की multiply करोगे, क्या निसकर्स निकल जाएगा मारे पास यहाँ पर, तो इन दोनों की multiply करोगे क्या होजाएगा, तो इन दोनों की आप क्या क्या करोगे क्या होजाएगा, तो अब यह 2 की पावर 22 की इसके congruence 2, मोडलो 7, अगर यहाँ आप नमबर आपका 7 से बढ़ा हो, तो आप उसको क्या कर दोगे, 7 से reduce कर दोगे, अगर 7 से चोटा नमबर तो वह यहाँ आपका क्या कर आएगा, यहाँ पर remainder कर आएगा, तो इस question के अंदर option क्या इसके, वो देखो क्या option गिवन है इसके अंदर, इसके अंदर जो option हमारे पास, option number first गिवन हमारे पास, इसके अंदर 1, 7, option number second के अंदर गिवन हमारे पास इसके अंदर, 1, option number third के अंदर गिवन हमारे पास इसके अंदर 2, और option number four के अंदर गिवन है इसके अंदर 4, तो किदना रिमेंट रहे मारे पास 2, तो इसका option number third राइट हो जाएगा, question number next क्या इसके अंदर, question number 76, question number 76 का है इसके अंदर एक linear diphentine equation the linear diphentine equation diphentine equation ax plus by is equal to c has a solution has a solution if and only if तो यह हमारे पास क्या पूछ रहा है कि linear diphentine equation दे रही ax plus by is equal to c इसका solution कब exist करेगा यह हमें उताना तो यह मैं सीधा number 32 book के अंदर proof तो वहाँ पर मिली जाएगा सीधा result based question है तो इसका solution आपका कब exist करेगा जब आपका a और if gcd of a b divide से c तो कब इसका solution exist करेगा अगर a और b का gcd किसको divide कर दे आपका c को divide कर दे तो solution exist करेगा अगर divide ना करेगा तो solution इसका exist नहीं करेगा तो इस option हमारे पास, इसके अंदर A divides C, fourth option हमारे पास, इसके अंदर B divides C, तो कौन सा option इसका right होगा, इसका option second right हो जाएगा next question है, इसके अंदर question number 77, question number 77 के अंदर क्या गो नहीं, इसके अंदर 5 of 16, यानि 16 का हमे 5 find out करना है तो यह हमारे पास, तो 5 निकालने के मारे पास कुछ रजल्ट की होते हैं, के रजल्ट है 5 of P is equal to P minus 1 5 of P is equal to P raise to the power N is equal to P raise to the power N minus P raise to the power N minus 1 और यहां पर हमारा P का होना चीए, P is prime, तभी यह result valid है, अगर आपको यह result अगर लगाने हैं, तो आपका जो number आपको उसको prime के अंदर factorize करना पड़ेगा, तो सबसे पहले हमारा जो number यह किस टाइप का P raise to the power N type का तो N की value क्या होगा हमारे पास हैं, आपर 16 तो 16 को क्या लेक्षिकते हैं, 2 की power 4, तो दूनों side 5 of N, यह फिर 5 of 2 raise to the power 4, find out करो तो P की value कितना 2 होगी हमारे पास तो 2 raise to power 4 minus क्या होगा, P raise to power N minus 1, तो 2 raise to power 4 minus 1, तो 2 raise to power 4 minus 2 raise to power 3, तो कितना होगा, 2 raise to power 4, 16 minus 8 is equal to 8, तो यह का लेक्षिकते होगा मारे पास 8, तो इसके option क्या है क्या है मारे पास इसका जो first option है मारे पास वो 1, जो second option है वो मारे पास 7, जो third option गीवन वो इसका मारे पास कितना 8 और जो 4th option वो मारे पास 9 तो कितना होगा इसका 5 8 तो इसका 3rd option राइट हो जाएगा इस प्रकार मारा तो next question हमारे पास इसके अंदर एक dynamics का question है question number 84 तो ये question हमारे पास simple harmonic motion गा in simple harmonic motion the maximum velocity maximum velocity तो इसके अंदर मारे पास कहा 잘AR? तो ये मारे पास सीधा formula ला है तो maximum velocity एक क्या formula उप्सन कहाएगैं हमारे पास है maximum velocity is equal to root mu a second option इसके अंदर मारे पास A, third option है मारे पास इसके अंदर mu A, और fourth option है मारे पास इसके अंदर unroot mu A तो क्या formula होता है इसका मारे पास root mu A, जिसके अंदर आपके पास constant की तरह treat होगा, तो क्या option होगा इसका सिधा formula है root mu A